Good morning everyone. सबसे पहले आप लोगों को chapter six using Excel as database से प्रोजेक्ट दिया जा रहा है। इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, page number seven thirty seven में ये देखो बनाया गया है add add adding a record using form. सबसे पहले आपको इसको डायग्राम में बनाना है, उसके बाद इसके पॉइंट में लिखना है, हेडिंग यहाँ पर डालना है। सबसे पहले हेडिंग में डालना है adding a record using form, यहाँ पर आपको हेडिंग डालना है, उसके पॉइंट लिखना है वन टू थ्री, तीनों पॉइंट को लिखना है। जस्ट उसके नीचे में सर्चिंग ए रिकॉर्ड, इसकी हेडिंग डालना है। उसके बाद आपको जितने भी पॉइंट दिए हुए हैं one two three four five, ये पूरे पॉइंट को लिखना है और जस्ट इसके सामने ये डायग्राम बनाना है, searching a record using form. उसके बाद आपको डिलीटिंग ए रिकॉर्ड, इसके पूरे पॉइंट लिखना है वन टू थ्री, तीनों पॉइंट को लिखना है और जस्ट उसके सामने में आपको डिलीटिंग रिकॉर्ड यूजिंग फॉर्म, इसका आपको पिक्चर बनाना है, ठीक है, ये पिक को। उसके बाद sorting a data, sorting a data की आपको हेडिंग डालना है और उसका जो पॉइंट है सॉर्टिंग मेन से आपको सॉर्ट डेटा तक, यानी थ्री लाइन को इसको जैसे दिया गया है वैसे आपको लिखना है। उसके बाद वन टू दो पॉइंट दिया है, इसको पूरे वन टू को आपको बना लिखना है। उसके बाद ये आपको सॉर्ट डायलॉग्स बॉक्स, इसको आपको बनाना है। ये आपका project work हो गया। और जिन स्टूडेंट के पास बुक नहीं होगी तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं इमेज अपलोड कर दूंगी वेबसाइट में, आप उससे बना सकते हैं। Then okay.